नमस्कार, आज के हमारे वीडियो का विषय है कुशल मंच संचालन के लिए हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। उद्घोषणा एक कला है। कुशल मंच संचालन या उद्घोषणा, आज हम इसी विषय पर बात कर रहे हैं। इसमें इसके आधार पर दर्शकों और श्रोताओं की रुचि और जिज्ञासा को बनाए रखा जा सकता है। उद्घोषक के पास हाजिर जवाबी, प्रेरक प्रसंगों का भंडार और हास्य प्रसंगों का भंडार होना चाहिए। साथ ही उसे कई सारी बातों का ध्यान भी रखना होगा। उन्हीं बातों की आज हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले उसकी मुख्य बात यह होनी चाहिए कि वह सुखद और शालीन वेशभूषा में मंच पर आए। दूसरी बात है कि उसके हाथों में फाइल और पेन होना आवश्यक है। तीसरा बिंदु है कि उसे प्रस्तुत किए जाने वाले सभी कार्यक्रमों की पूरी जानकारी होनी चाहिए। फिर यह जानकारी होने के साथ-साथ कार्यक्रम के मुख्य भाव या विषय के बारे में भी उसे पता होना चाहिए। उद्घोषक को कार्यक्रम पेश होने से पहले वैसी ही भूमिका देनी चाहिए। कार्यक्रम की सफल प्रस्तुति के बाद मंच से उसकी प्रशंसा भी की जानी चाहिए। वह प्रशंसा ऐसी हो कि श्रोताओं के मन में जो भाव चल रहे हों लगभग उसी को कहना चाहिए। यानी कि हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि श्रोताओं के मन में क्या भाव हैं। उद्घोषक ही श्रोताओं से तालियां बजवाता है, जिससे कलाकारों का और श्रोताओं का मनोबल बढ़ता है। उसे कार्यक्रम की प्रशंसा से ऐसा माहौल बनाना चाहिए जिससे हॉल तालियों से गूंज उठे। यदि उद्घोषक को मशहूर कवियों या विचारकों की छोटी-छोटी पंक्तियाँ, सूक्तियाँ यदि याद हैं तो वह उचित अवसर पर उन्हें सुना दे तो कार्यक्रम का रंग और भी अच्छा हो जाता है। उद्घोषक का मुख्य काम होता है प्रस्तुत होने वाले कार्यक्रम का परिचय देना और उसका आनंद लेने के लिए श्रोताओं को तैयार करना। इसे हम सूत्रधार भी कहते हैं। इसके लिए उसे अलग से समय नहीं लेना चाहिए। उद्घोषक को कम से कम बोलना चाहिए। तो कार्यक्रम के बीच में आधे मिनट से दो मिनट का जो खाली समय होता है उसे बस उसी का ही इस्तेमाल करना चाहिए। एक और विशेषता जो है उद्घोषक की होनी चाहिए वह है कि उसकी आवाज़ सुरीली होनी चाहिए और प्रभावशाली भी होनी चाहिए। उद्घोषक तथा समाचार वाचक में अंतर स्पष्ट होना चाहिए, यानी कि समाचार वाचन की तरह उद्घोषणा ना करे, इसका विशेष ध्यान उसे रखना चाहिए।